भी तो तो आज फिर से तो एक नहींसे बिलाएं देखिंए आज बाए हैं ऌभी मासाला जो बहुत ही शांदार स्वते कि DIRECTOR युमिह और ड्राइ चिखन भूना मुना मासाला डिकंड मसाला देखिए बहुत ह Captored आप घर में ड्राइब कर सकते हैं देखें प्याज काटे सबसे पहले आप प्याज काट लेंगे लंबे लंबे देखें दोस्तों इसके लिए चाहे हमें एक किलो चिकन और 500 गिराम प्याज चीए 300 गिराम चीए टमाटर और ग्रीन चिल्डी चीए आठ से दस और कोरिंडर चीए अनिया साबुच चीए जीरा साबुच चीए और यह हमारे को खड़े मसाले जावित्री लॉंग काली मिर्च इलाइची बड़ी इलाइची और दोस्तों हमारे को चीए पाउडर जीरा पर्डर तेटी मिरॉक लिलर यह हम जब सकावल मवयश साथाली और दही ढॉलाइच लिए इसमें रहाised घालाईच्प अच्छे से बिलाको जो हमारा मुणा मसाला बहुत ही सांदार बनेगा और जो हमने खड़े मसाले को भून के उसको पीस रखाया देखे उसका टेस्ट पूरे चिकन के अंदर जाएगा आप देख सकते हो यह जो हमने मसाला बना वह चिकन के अच्छी तरह से हमने मिला यह देखे हमने हल्का सा सरसुका अब ढाल दिया यह देख सकते हैं है अदोस्तों बहुत ही सांदार और युमि और टेशटी रिसीप आप घर में ट्राइब कर सकते हैं यह देखिए हमने प्यास जूलियन काट देया हैं और हमारे बीशे हैं और दही है टमाटर प्यूरी जो हमने पेश्ट बना लिया है और इंडियन स्पाइस मसाले हैं बहुत संदर देखे आप देख सकते 15-20 मिनेट हो चुके हैं हमारे चिकन को और देखे कलर बहुत संदर देखे जो फिलेवर है बहुत अच्छा है आओ यह देखे है हमारा तेल कड़ाई चड़ चुकी है सीधे सिवाब भोजनाले च्छतार पुनेटा पेटोलम देके हमने कड़ाई चड़ा दिये हैं और दोस्ता हमारी रेसिप को जादे से जादा फॉलो करें लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि हमारे अगली रेसिपी आप तक पहुंच तक को सके हमारा तेल चल चुका है और घरम होने के वाद हम इसमें खड़ा अधर आलेंगे तेज बत्ता हो जो हमने कrend के हैं मसाले वो डालेंगे देखिए बीके दोस्तों हमने तेज पत्ता डाला और युँसके बाद हमारे मिकस में पीस रखे ते एक मसाले और दाल दे औ ताकि जो अगली रेसिपी है आपको पहुंचने से और देखें दोस्तों जो हमारा चिकन है आपको दिखा सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर और अच्छा लूक आ गया और जो इसका फ्लेवर है बहुत ही सांदार आएगा यह देखिये हमारा जो प्याज है वो लगबग हो चु को डालेंगे यह देखें और इसको अच्छे से हिलाएंगे अब इसमें हम जो हमने चिकन मेगनेट किया था वो डालेंगे देखें इसको अच्छे से हिलाना दोस्तों ताकि जो मसाला है इसके अंदर तक जाए और जो हमने मसाले बना रखें वो भी डालेंगे इसमें जो हल ताकि जो मसालो का रसे इसके अंदर तक जाए और बहुती शांधार प्लेवर आए और चिकन भुना मसाला बहुती यमी और टेस्ट ये देखें हमने जो मसाले मनाए थे चिकन मसाला और जो हमारे बाकी के मसाले थे नमक ते सब डाल जया गया है और देख सकते हैं हमारा चिकन क्या कल्र है ये देखें दोस्तों बहुती सांधार चिकन भुना मसाला कि यह देके बहुत अच्छा लुक आ चुका है और दोस्तों इसमें हम टमाटर प्यूरी बचिए हैं वो भी डाल देंगे और इसको लाते रहेंगे और धकन लगा के पखने देंगे ताकि जो हमारा मसालों का रस्ते हो इसके अंदर तक जाए और बहुती सांदार चिकन मसाला अब भुना मसाला हमारा रेडी और इसको आप रोटी चपाती नान किसी में ले सकते आप बिरियानी पलाव जिरा राइस आप इंडियन रेस्टोरेंट में कहीं भी जाए आपको यह रेसीपी देखने को मिलेगी और दोस्तों इसके हमारा रेडी हो चुका है चिकन भुना आप देख सकते बहुती सांदार लूप आ गया है और दोस्तों हमारे रेसीपी ज्यादा से आप फॉलो करें धन्यवार नमस्कार